देखिए, आज सुनवाई नहीं होनी, आज फैसला आना है। सुनवाई पूर्व में हो चुका है और 14 जुलाई को पूरा सुनवाई बहस हो चुकी थी। जो ब्रैकेटिंग के अंदर अजू खाना जहाँ उसको कहते हैं या उनका था वजू खाना, वहाँ पर शिवलिंग मिले हुए थे, उस एरिया को सील कर दिया गया था। पूर्व में हम लोगों ने प्रार्थना पत्र दिया था कि उसकी जांच वैज्ञानिक विधि से करा दी जाए, जिला जज द्वारा खारिज कर लिया गया। हाई कोर्ट में हम लोग गए, हाई कोर्ट ने उसे स्वीकार कर लिया और उसके खिलाफ लोग सुप्रीम कोर्ट गए हैं, सुप्रीम कोर्ट तत्काल के रोक लगा दी है। फिर हम लोगों ने प्रार्थना पत्र दिया है कि पूरी ब्रैकेटिंग जो लोहे के अंदर से घिरी हुई है उसके अंदर वैज्ञानिक विधि से जांच करा दी जाए, क्योंकि पूर्व जो सर्वे हुआ था वह साधारण सर्वे था। साधारण सर्वे का मतलब होता है आँख से देख जो दिखाई दिया उसका रिपोर्ट हमने दे दिया, लेकिन वैज्ञानिक विधि से जो उन्होंने दीवार पर बने हुए स्वस्तिक, अष्टदल, ओम, डमरू और मंत्रों को उन्होंने छिपाने का भी प्रयास किया है वह भी स्पष्ट हो जाए। और जो दीवारों को उन्होंने बंद करके जो दरवाजे को आर्टिफिशियल से बंद किया है पत्थर ईंट से, जैसे जहाँ शिवलिंग प्राप्त हुए हैं उसके दक्षिण तरफ व्यास जी का तहखाना है, व्यास जी का तहखाने का उत्तरी दीवार जो है सीधे उन्होंने ईंट पत्थरों से बंद किया है। तो अब उसके द्वारा जीपीआर लगा करके स्पष्ट हो जाएगा। ब्रैकेटिंग के पश्चिमी तरफ जो दीवार चिक चिक कहता है कि मंदिर का भगवान अवशेष है, उसको आप बंद कर दिए एक दरवाजे को, और उस दरवाजे को जो बंद किया है तो जीपीआर द्वारा पता चलेगा इसके अंदर क्या है। जहाँ आप नमाज पढ़ते हैं वहाँ धप धप की आवाज़ आती है, इसका मतलब अंदर खोखला है, वहाँ मंदिर का अवशेष है, वहाँ एक और शिवलिंग मिल सकते हैं। तो ये वैज्ञानिक विधि जांच द्वारा स्पष्ट हो जाएगा। उनका जो आपत्ति आया था वो निराधार था। उन्होंने कहा है कि औरंगजेब बहुत अच्छा शासक था, कोई मंदिर नहीं तोड़ा है और उन्होंने ये हिंदू मुस्लिम को संप्रदाय को बिगाड़ने के लिए ऐसा प्रार्थना पत्र दिया गया है। ये कोई तर्क नहीं रहा। उन्होंने यह तर्क दिया औरंगजेब कितना अच्छा शासक था, इतिहास गवाह है, जो पिता को भी नहीं छोड़ा, कैद किया, भाई को भी कटवा करके सड़क पर सरतन से जुदा करा दिया। अब विधिवत मंदिर तोड़ने का फरमान जारी किया है, वो फरमान आज भी बतौर साक्ष्य रखा हुआ है। और तब तो मंदिर को तोड़ने के बाद उसकी रिपोर्ट को भी उन्होंने मांगा है, वो भी रखा हुआ है। औरंगजेब बहुत क्रूर शासक था, निर्दयी था, ऐसा शासक का गुण इसके अंदर नहीं था। दूसरा उन्होंने कहा है कि एक मुकदमा छः सौ दस सन इक्यानवे है जिसमें स्टे है, उस स्टे के बाद तो मेरा कमीशन हुआ, सारी प्रोसीडिंग चली, उस मुकदमे से वैसे कोई मतलब नहीं है, इस मुकदमे कोई प्रोसीडिंग स्टे नहीं है। तो उन्होंने कहा कि आलमगीर मस्जिद गिर सकती है। अभी तक Gyanvapi आप लोग जानते होंगे, चाहे तमाम आपके दर्शक जानते होंगे, एक नया नाम उन्होंने दिया आलमगीर, जो कि आलमगीर मस्जिद शायद बनारस में है ही नहीं, और बनारस में है भी कथाकथित तो वहाँ से कम से कम 15-20 किलोमीटर दूर पर जहाँ लोग कहते हैं गिर जाएगी। जबकि वैज्ञानिकों ने कहा है कि बिना क्षति पहुँचाए जांच संभव है। हम लोग के बहस में भी कहा गया कि बिना क्षति पहुँचाए जांच करा दिया जाए। जांच जब हो जाएगा तो सारी चीज़ें स्पष्ट हो जाएंगी। और जिला जज को हाई सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया है कि सभी प्रार्थना पत्र का आप निस्तारण करें, तो आप निस्तारण करें।
अगर आप चाहते हैं कि वैज्ञानिक विधि से जांच न हो, बिना क्षति पहुंचाए, तो निस्तारण करें। वैसे जहां तक उम्मीद है, जहां तक बहस के दौरान तर्क के आधार पर फैसला इनको वैज्ञानिक विधि जांच के आदेश के पक्ष में देना चाहिए और देंगे। वैसे तो न्यायाधीश हैं, फैसला के बाद हम लोग कुछ बता पाएंगे। थोड़ी देर में हम लोग फैसला देखने चलेंगे।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।